JLN VIP मार गए उस पर heavy vehicles allowed नहीं है Tonk road पर इसलिए heavy vehicles का movement रहता है परन्तु अब क्योंकि इनका काफिला tonk road से निकलना है इसलिए tonk road का light vehicle का traffic तो JLN पर divert रहेगा परन्तु heavy vehicles को इधर divert नहीं कर पाएंगा तो heavy vehicles के लिए दूसरे जो रास्ते हैं बीटू बाइपास से या अन्य वेकल पिकरास्तों से heavy vehicles को निकलवाया जाएगा light vehicles का JLN मार्क या अन्य मार्कों से डाइवर्जन रहेगा और वो भी कोशिशे की जाएगी कि minimum समय के लिए डाइवर्जन किया जाए जिससे आम जनता को कम से कम अस होई दाओ